नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए गुरू जी स्टेडी पॉइंट को और पाईए सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है गुरू जी स्टेडी पॉइंट में दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने इसकी पहली वीडियो में कुछ महत्वपूट प्रसंद हल किये थे तो आईए कुछ और महत्वपूट प्रसंद देखते हैं जो कि यूपी टैट और सुपर टैट की परिक तो देखते हैं पहला प्रसंद किस अनुच्छेद के तहट हिंदी को राजवासा का दर्जा दिया गया है इसका उत्तर आपका हो जाएगा अनुच्छेद 343 देखिए दोस्तों ये तो हुई अनुच्छेद की बात अगर आपसे पूँचता है कि किस अनसूची से लिया ग दियेगा तो अब देखते हैं अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण यह है हिंदी भासा का नाम सरप्रथम किसने सुझाया था यह जो आपका नाम है हिंदी यह किसने सबसे पहले बोला था कि यह हिंदी नाम रखा जाए तो आप में इसे जिस भी बच्चे वो पता हो वो तुर वह 1975 में हुआ था और अगर यह पूचता है कि कहां हुआ था तो आपका हो जाएगा नागपुर देखते हैं अगला प्रशन 11 हिंदी सम्मेलन 2018 कहां पर हुआ तो यह आपका हुआ था मौरिशश में अगर यह पूचता है कि वारवा हिंदी सम्मेलन कहां पर होगा तो वो आपका होगा सन 2021 में तो अब देखते हैं अगला प्रशन हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है ये आपका हो जाएगा परिक्षा गुरू और अब देखते हैं अगला प्रशन विश्व का प्रथम ब्याकरट ग्रंथ कौन सा है इसका उत्तर हो जाएगा अश्टा ध्याई अगला प्रश्न हिंदी की आदिकवित्री किसे कहते हैं हिंदी की आदिकवित्री कहते हैं मीरा भाई को देखिए आपका जो प्रतम ब्याकरट ग्रंत अश्टा ध्याई है कभी कभी यह भी पूच लेता है कि वो किस ने लिखा है तो उसका उत्तर आपका हो जाएगा पाड़नी ये ध्यान रखिएगा आप लोग और साथी साथ लिखी भी लिजिएगा और अगर आप लोगों ने ये वीडियो भी सेयर नहीं की है तो देखने से पहले आप लोग सेयर कर दिया कीजिए अपने मित्रों के साथ जिससे कि वो भी साथ-साथ इस वीडियो में पढ़ते रहें और वो भी साथ-साथ लिखें तो फिर आप लोग बात में एक दूसरे से सुन भी सकते हैं तो share जरूर कर दिया कीजिए और वीडियो पूरी देखने के बाद अगर आपको लगे कि हाँ वीडियो अच्छी थी कुछ समझ में आया कुछ important प्रस्ण थे तो आप लोग लाश्ट में वीडियो को like करके ही जाया कीजिए तो अब देखते हैं अगला प्रस्ण हिंदी का पृथम समाचार पत्र कौन सा था इसका उत्तर आपका हो जाएगा बंगाल गजट देखते हैं अगला प्रस्ण हिंदी के पृथम गीतकार कौन थे इसका उत्तर आपका हो जाएगा विद्यापती तो अब देखते हैं अगला अगला प्रशन देखते हैं किस काल को स्वंड काल कहा जाता है इसका उत्तर हो जाएगा भ्क्ति काल आप देखते हैं अगला प्रशन ग्याण पीट से सम्मानित प्रतम साहितिकार इसका उत्तर हो अगला प्रशन ग्यांपीट से सम्मानित प्रथम महिला तो यह है आपकी हो जाएंगी महादेवी बर्मा जी देखे इनको ग्यांपीट मिला था यह इनकी जो रचना थी यामा के लिए और इसी के साथा देखते हैं सुमित्रा नंदन पंत जी को जो मिला था वो उन्हें मिला था चिदंबरा के लिए इसी में आप रेकेट में लिख लीजिएगा सामने जिसे कि आपको याद बना रहे और आप देखते हैं अगला प्रशन भारत के पिर्थम राष्ट कभी कौन थे तो पहले राष्ट कभी जो थे वहते मैं थली सरड गुप्त जी बहुत ही इंपोर्टेंट प्रशन है ये कई बार पर इक्षाओं में पूँचा जा चुका है इस पे आप इंपोर्टेंट लिख लीजिएगा और इसे थोड़ा अच्छे से देख लीजिए और याद कर लीजिए अगला प्रशन आधने क्युकी मीरा किसे कहा जाता है तो दोस्तों आधने क्युकी मीरा हो जाएंगी महादेवी बर्मा जी दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह नया चैनल है इसलिए आप लोग अभी इस चैनल को जितने भी लोग हुआ करें सब के साथ सेयर कर दिया कीजिए और सबसे कहिए सबस्क्राइब करने के लिए देखे जब चैनल अच्छा चलेगा और मुझे सपोर्ट मिलेगा तभी मैं आप लोग के लिए ऐसी अच्छी वीडियो लापाऊंगा तो दोस्तों ज़ादा से जदा महतरा में शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और टेकिया कीजिए अपने दोस्तों को जिससे की चैनल सब्सक्राइब हो और लाइक करके ही जाय कीजिए आप लोग आपको कुश समझ में आए important question लेकर आ रहा हूँ आप लोगों के लिए तो अब देखते हैं अगला प्रशन रामधारी सिंग जिसे दिनकर भी कहा जाता है इनको ग्यानपीट वरुसकार किसके लिए मिला था तो दोस्तों रामधारी सिंग दिनकर जी को ग्यानपीट मिला था उर्वशी के लिए अगला प्रशन हिंदी खड़ी बोली का जनमदाता किसे कहा जाता है तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा भारतेंदो हरिश्चंद जी ये प्रशन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कई बार प्रिक्षाओं में आ चुका है अच्छे से याद रखिएगा हिंदी खड़ी बोली का जनमदाता भारतेंदो हरिश्चंद जी तो अगला प्रशन देश का पहला राष्ट्री हिंदी संग्राले कहां पर इस्तित है तो यह आपका इस्तित है आगरा में आप देखते हैं अगला प्रशन अगला प्रशन देखते हैं देश का प्रथम साक्षर जिला कौन सा है तो यह आपका हो जाएगा नर सिंगपुर में नर सिंगपुर जिला मद्य प्रदेश में पढ़ता है साथ में लिख लीजिएगा अगला प्रशन देखते हैं हिंदी में आश्रिलिप के जनमदाता कौन है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा राधिलाल दुवेदी जी. अगला प्रश्न हिंदी की प्रिथम पत्र का कौन सी थी? इसका उत्तर हो जाएगा संबाद कौमुदी. अगला प्रश्न अटल विहारी बाजपई हिंदी प्रिस्व द्याले कहाँ पर इस्तित है? इसका उत्तर हो जाएगा बोपाल. तो आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं. आगे मैं आप लोगों के लिए करेंट अफेर्स की इसी वीडियो लाने वाला हूँ. सब्सक्राइब कर दीजिए गुरुज स्टेडी पॉइंट को और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो बिना लाइक किये मत जाएगा और इस वीडियो में आप लोगों को जो भी ची समझ में ना आई हो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं मैं आपको फिर से समझा दूंगा थैंक यू